Hello students, welcome to Commerce Room, your educator priyadhamija here. तो स्टूडेंट्स, आज हम बात कर रहे हैं बेसिकली हमारा जो नया टॉपिक रहने वाला है जो है capital budgeting. Capital budgeting financial management का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके टेक्निक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डिसीजंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो CapitalBudgeting को करने से पहले आपको छोटा सा concept timevalue of money को भी समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि CapitalBudgeting में टर्म्स आते हैं present value factor, future value factor, तो ये सारी चीज़ों को हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो ये जो क्लास है, ये जो लेक्चर है, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रहने वाला है financial management BCom students, हमारे बीकॉम स्टूडेंट्स के लिए मैं मेनली ये रिकॉर्ड कर रही हूँ, बट ये और भी बहुत जगह मैटर करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है फाइनेंशियल मैनेजमेंट का, जैसे बीबीए हो गया, N T U G C NET, J R F जो प्रिपेयर कर रहे हैं, बिजनेस फाइनेंस का टॉपिक है ये, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास को। Time value of money. Time value of money क्या है? देखो, जैसे जैसे टाइम बीतता है वैल्यू ऑफ मनी क्या होती है, डेप्रिशिएट होती जाती है। डेप्रिशिएट होने का मतलब क्या है कि जो आपको कुछ चीज़ें हैं, आपको जैसे ये मैंने आपको पिक्चर में दिखाया है 2015 में है जो आपको मिल रही थी 8 आइटम्स 1850 रुपये में, वही आपको 2018 में कितनी आइटम्स मिल रही है, 5 आइटम्स मिल रही है। कहने का मतलब अमाउंट आपकी सेम, खर्चा आप उतना ही कर रहे हो, लेकिन आपको मिल कितना रहा है, मिल कम रहा है, क्वांटिटी आपकी कम हो गई है, ठीक है। तो ये किसकी वजह से हुआ, ये वैल्यू ऑफ मनी है ना, जो टाइम वैल्यू, टाइम के साथ जो वैल्यू ऑफ मनी है वो आपकी क्या हो गई, डेप्रिशिएट हो गई। तो इससे आप चीज़ें कम परचेज कर पा रहे हो। हम खुद की ही बात करते हैं, जैसे पहले के टाइम पे 5 रुपीज़ 10 रुपीज़ में बहुत कुछ आ जाता था, है ना। अभी आज के टाइम पे 5 और 10 रुपीज़ किसी छोटे बच्चे को भी खर्च करने के लिए कम रह जाते हैं। क्यों? क्योंकि उसको कुछ मिलता ही नहीं है। टाइम, टाइम के साथ साथ जो मनी की वैल्यू डेप्रिशिएट हुई है ना, उसको वो किसके कारण हुई है, वो इन्फ्लेशन के कारण हुई है, ठीक है। चलो वो तो एक, अ, अलग सा कॉन्सेप्ट रह गया हमारा, वो हम यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहे हैं। हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं खाली टाइम वैल्यू ऑफ मनी जो हमारा फाइनेंशियल मैनेजमेंट में जितना को काम आना है, ठीक है। तो टाइम वैल्यू ऑफ मनी क्या है? Time value of money, the compensation provided for investing money for a given period of time. Compensation है जो बंदा पैसे को इन्वेस्ट कर रहा है किसी टाइम पीरियड के लिए इन्वेस्ट कर रहा है, उसको हम क्या दे रहे हैं, कंपनसेशन दे रहे हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपको मैंने चॉइस दे दी, ऑफर दिया मैंने आपको एक, आप वन थाउजेंड डॉलर्स आज ले लो या मेरे से 2 साल बाद ले लेना, आप कौन सी ऑफर को चूज़ करोगे?
कौन सी बेटर होगी आपके लिए, कौन सी करोगे? You would choose to receive the money today. आप आज पैसे को रिसीव करना ज़्यादा सही समझोगे। क्यों? अगर आज आपको ये पैसा मिल जाता है, आप ये पैसा अपना पैसा खर्च कर सकते हो, किसी जगह पे इन्वेस्ट कर सकते हो। अगर कहीं पे इन्वेस्ट करते हो तो आप इसी पैसे के ऊपर क्या कर सकते हो, इंटरेस्ट अर्न कर सकते हो। ठीक है, मतलब आपकी इस पैसे के ऊपर अर्निंग होने वाली है। ठीक है, तो इसलिए आप इसको आज ही लेना पसंद करोगे, क्योंकि अगर आप दो साल बाद लेते हो, दो साल बाद मेरे से अगर लोगे तो मैं आपको कितने दूंगी, वन थाउजेंड डॉलर ही दूंगी। अगर दो साल बाद आप कहीं और से इन्वेस्ट करके लेते हो तो यही पैसा आपको थोड़ा मल्टीपल होके मिल सकता है। जैसे आज अगर आपने मेरे को मना कर दिया कि नहीं आप हमें दो साल बाद दे देना, दो साल बाद भी तो मैं आपको वन थाउजेंड डॉलर ही दूंगी ना, जितने मैंने आपको वापस करने हैं उतने ही दूंगी। और अगर आप मेरे से आज ले लेते हो, आज इसको कहीं पे जाके इन्वेस्ट कर देते हो, हो सकता है कि आपको अर्निंग ज़्यादा हो जाए, मल्टीपल हो जाए इससे। तो इसलिए आप इसको आज ही लेना पसंद करोगे, क्योंकि टाइम के साथ साथ जो वैल्यू ऑफ मनी है वो आपकी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। आगे बात कर रहे हैं timevalue of money है क्या। देखो आज की जो रुपी वैल्यू है ना उसकी वर्थ ज़्यादा है एज कंपेयर टू टुमारो। आने वाले time future is uncertain, certain तो नहीं है ना, अनसर्टन है, हमें कुछ नहीं पता फ्यूचर में क्या होने वाला है। तो फ्यूचर की जो वैल्यू है वो कम होगी एज कंपेयर टू टुडे, आज के कंपैरिजन। ये एक बहुत ही फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है फाइनेंस का, timevalue of money. Money in hand is worth more than money that is expected to be received in the future. जो आप फ्यूचर में रिसीव करने वाले हो, जो एक्सपेक्ट कर रहे हो, उसके कंपैरिजन आज के टाइम में मनी की वैल्यू ज़्यादा है। रीज़न इसका स्ट्रेट फॉरवर्ड है। Rupee that you receive today, आज आपके हाथ में जो पैसा है आप उसको कहीं पे इन्वेस्ट कर सकते हो अगर आपके पास है तो। That you will have more than a rupee at some future time. अगर आज कहीं पे इन्वेस्ट करोगे तो ही फ्यूचर में आपको ज़्यादा मिल पाएगा, है ना, तो ही आप उसके ऊपर मनी के ऊपर मनी अर्न कर पाओगे। अगर नहीं करोगे इन्वेस्ट तो नहीं होगा, नहीं कर पाओगे आप अर्न। ठीक है, सी अगर आप किसी रैशनल पर्सन से पूछते हो कि टेन थाउजेंड आपको आज रिसीव करने हैं, आज पसंद करोगे, लाइक करोगे रिसीव करना या फ्यूचर में करोगे, तीन साल बाद करोगे, तो सिंपल सी बात है, कोई एक रैशनल बंदा क्यों अपनी पेमेंट को डिले करेगा रिसीव करने के लिए? वो आज ही करेगा ना, क्योंकि फ्यूचर में तो आपने उसको सेम अमाउंट ही देनी है, टेन थाउजेंड का टेन थाउजेंड देना है। और हमें पता है आने वाले टाइम में टेन थाउजेंड की वैल्यू सेवन थाउजेंड भी हो सकती है। जो चीज़ के लिए आज आप टेन थाउजेंड पे करके परचेज़ कर सकते हो, वो ही चीज़ के लिए आपको हो सकता है थर्टीन थाउजेंड पे करने पड़े, कोई नई चीज़ परचेज़ करनी है तो। तो वैल्यू क्या होगी, कम हो गई। टेन थाउजेंड की कीमत जो आज की डेट में है, हो सकता है आने वाले टाइम में उसी की कीमत कितनी हो जाएगी, तेरह हज़ार हो जाएगी। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं जो timevalue of money में हम डिस्कस करते हैं। Time value of, time value at a future point, future point के लिए हम कैलकुलेट करने के लिए अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से हमें क्या-क्या चाहिए होता है? हमें चाहिए होता है मेनली इंटरेस्ट, इंटरेस्ट रेट, ठीक है, रिटर्न अर्नड, कितना हम रिटर्न ले पाएँगे, एक्सपेक्ट टू अर्न जैसे फाइव परसेंट, टेन परसेंट, तो इतना मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि मुझे मिलेगा, तो ये मैटर करता है। और दूसरा इन्फ्लेशन क्या है, इन्फ्लेशन रेट क्या चल रहा है, इन्फ्लेशन कितना है। मान लो एक पर्सन है, ठीक है, वो एक्सपेक्ट कर रहा है फाइव परसेंट रिटर्न, उसके लिए hundred rupees paid now and one zero five paid after one year later, but both have the same value. आप उसको आज की डेट में हंड्रेड रुपीज़ दे दो या अगले साल वन ज़ीरो फाइव, एक सौ पाँच रुपये पे कर दो, उसके लिए सेम ही है, आपने उसको कुछ भी एक्स्ट्रा पे नहीं किया। नेक्स्ट ईयर अगर आप फाइव रुपीज़ बढ़ाकर इंक्रीज़ करके भी दे रहे हो तो आपने उसके लिए कुछ भी इंक्रीज़ नहीं किया है, उसकी वैल्यू कितनी है आज भी हंड्रेड ही है, क्योंकि वो एक्सपेक्ट कितना कर रहा था, फाइव परसेंट, तो उसके ऊपर रिटर्न एक्सपेक्ट कर रहा था। ठीक है, अगर वो कहीं और पे भी इन्वेस्ट करता तो उसकी वैल्यू कितनी होनी थी, उसको फाइव रुपीज़ की अर्निंग होनी थी, तो उसके हंड्रेड की वैल्यू कितनी होनी थी, वन ज़ीरो फाइव ही होनी थी, तो उसके लिए कोई चेंज नहीं है। तो हंड्रेड और वन, आज का हंड्रेड आने वाले साल का वन ज़ीरो फाइव, दोनों की वैल्यू सेम है, इतनी सी बात है।
अब देखते हैं कि कौन कौन से फैक्टर्स हैं timevalue of money में आते हैं। पहला principal amount of the investment. Principal amount lump sum भी हो सकती है, लमसम मतलब इकट्ठा सिंगल क्वांटिटी ऑफ मनी। और एनुइटी, एनुइटी एक फिक्स्ड इक्वल इंस्टॉलमेंट अमाउंट हो सकती है, फिक्स्ड अमाउंट जो हमें इक्वल टाइम इंटरवल पे पे करनी होती है, वो हो सकती है हमारी। इसके लिए हमें और क्या चाहिए, नंबर ऑफ पीरियड्स, हमें कितने टाइम तक इस इन्वेस्टमेंट को, मतलब शुरू से लेके एंड तक कितने टाइम तक इन्वेस्टमेंट हमने करके रखी है, पाँच साल, दस साल, कितने टाइम का हमें चाहिए, एक टाइम पीरियड होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद जो इंटरेस्ट रेट है, इंटरेस्ट रेट जो है वो आपका जाता है, अ, percentage, annual percentage earned on the investment. जो इन्वेस्टमेंट आपने करके रखी है उसकी परसेंटेज अर्निंग कितनी है। इसको दो पार्ट्स में बांटा गया, पहला आपका सिंपल इंटरेस्ट, दूसरा आपका कंपाउंड इंटरेस्ट। I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा। अभी तक हमने कुछ भी डिस्कस नहीं किया, खाली इतना ही किया है कि timevalue of money होती क्या है। एक दो एग्जाम्पल करी है कि आज की वैल्यू पैसे की ज़्यादा है एज कंपेयर टू टुमारो, ठीक है। इतना डिस्कस किया है, इसके बाद आगे कुछ भी नहीं किया, खाली हमने फैक्टर्स देखे हैं कि कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो timevalue of money में कैलकुलेशन में आते हैं। सिंपल इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट कैसे निकालते हैं, बचपन से हमने सीखा है ये। Principal amount into R into T. R का मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट, टी मतलब टाइम, पी मतलब प्रिंसिपल अमाउंट, ठीक है, स्टार्टिंग अमाउंट जो हमारी है। ओके, तो ये जो आपका टाइम एंड ईयर्स हैं ये फ्रैक्शंस में भी हो सकते हैं, जैसे हाफ ईयरली, क्वार्टरली, मंथली और डे। वन बाई थ्री सिक्स फाइव को अगर हम करते हैं तो ये सिंपल इंटरेस्ट हो गया। सिम इंटरेस्ट की बात करिए ना कि हमें क्या कौन कौन से फैक्टर्स मेन होते हैं। एक आपका प्रिंसिपल अमाउंट, एक आपका इंटरेस्ट और दूसरा आपका नंबर ऑफ ईयर्स, कितने सालों तक, तीन मेन बात करनी है। तो जो आपका इंटरेस्ट है वो आगे दो पार्ट्स में बांटा गया है, पहला सिंपल इंटरेस्ट, दूसरा कंपाउंड इंटरेस्ट। अभी सिंपल इंटरेस्ट तो सिंपल जो प्रिंसिपल अमाउंट है उसके ऊपर लगता है, जो कंपाउंड इंटरेस्ट है वो इंटरेस्ट की अमाउंट के ऊपर भी इंटरेस्ट जाता है। ये तो हमें पता है ना, पहले इंटरेस्ट निकाला, ये प्रिंसिपल अमाउंट है हंड्रेड रुपीज़, इसके बीच में हमने फाइव रुपीज़ ऐड किए। अब दोबारा से जो इन प्रिंसिपल अमाउंट हमारी बन जाएगी ना वो वन ज़ीरो फाइव बनेगी। फिर से हमने इंटरेस्ट ऐड किया, फिर इंटरेस्ट भी बीच में इंक्लूड होता जा रहा है, जिसको हम क्या बोलते हैं, कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक है। इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट लगता जा रहा है, इंटरेस्ट की अमाउंट प्रिंसिपल अमाउंट के बीच में इंक्लूडेड होती है। ओके, कंपाउंड इंटरेस्ट क्या है, If you invest your money using the simple interest method, you calculate the interest on the initial principal only. जब आप सिंपल इंटरेस्ट के साथ कैलकुलेट करते हो तो आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा, जो इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा वो खाली स्टार्टिंग के प्रिंसिपल अमाउंट के ऊपर होगा, ठीक है। जब आप कंपाउंड इंटरेस्ट को यूज़ करते हो, जो इंटरेस्ट आप ऑलरेडी अर्न कर चुके हो वो इनिशियल अमाउंट में ऐड हो जाएगा। नेक्स्ट जो आपका सेकेंड ईयर होगा वो प्लस होके उसके ऊपर कैलकुलेट होगा। आपकी जो मनी है वो फास्टर ग्रो करती है जब आप कंपाउंड इंटरेस्ट को यूज़ करते हो, ठीक है। तो कंपाउंड इंटरेस्ट का क्या मेन फीचर है? यही है कि इंटरेस्ट की जो अमाउंट जो हमने पहले साल इंटरेस्ट अर्न किया है, सेकेंड ईयर में वो इंटरेस्ट प्रिंसिपल अमाउंट के साथ ऐड होगा, फिर उस एडेड अमाउंट के ऊपर जो हमारी नई वाली अमाउंट बनेगी उसके ऊपर इंटरेस्ट आएगा, ठीक है। Earlier you start investing, the more interest you can earn on the compound interest year after year. Compound interest ज़्यादा अर्निंग कर सकते हो आप कंपाउंड इंटरेस्ट से, क्योंकि इंटरेस्ट की अमाउंट जो आपने अभी अर्न करी है उसी के ऊपर दोबारा से आपको इंटरेस्ट मिल सकता है, मिलता है। तो ये हो गया आपका कंपाउंड इंटरेस्ट। I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। सिंपल हमने timevalue of money को डिस्कस किया है, इसके फैक्टर्स कौन-कौन से आते हैं एंड सेकेंडली इंटरेस्ट कितने तरह का है, सिंपल और कंपाउंड। नेक्स्ट बात कर रहे हैं हम इसके फॉर्मूला के ऊपर। देखो कैसे निकालते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट को। ये आपके पास हो गया आपका principal into one plus R over N. R के आपका इंटरेस्ट रेट। इसको डेसिमल इसलिए लिखा है क्योंकि इसको आप सॉल्व कर लेते हो। जैसे फाइव परसेंट है तो इसको ऊपर फाइव परसेंट तो नहीं ना रखोगे, ठीक है। तो इसको सॉल्व करके डेसिमल में आप आर रखते हो अपनी, और एन कितने नंबर ऑफ टाइम्स इंटरेस्ट है जो आपका कंपाउंड होगा, कितने साल तक के लिए, टाइम कितना है आपका। तो उसके बाद बात करते हैं timevalue of money के ऊपर। Second concept to know the time value of money. Time value of money क्या है? It is the idea that money available at present is worth more than the same amount in the future. ये सिंपली हम इससे एक आइडिया लगाते हैं कि आज की जो मनी हमारे पास अवेलेबल है ना, उसकी वर्थ ज़्यादा है as compare to the same amount in the future. वही जो आपको फ्यूचर में, अम, सेम अमाउंट अगर मिलती है तो उसकी वैल्यू है जो वो कम होगी। ये किसके कारण होता है? ये अर्निंग कैपेसिटी के कारण होता है, due to the earning capacity. क्योंकि पैसे के भी अपनी एक अर्निंग कैपेसिटी होती है। अगर आज आपके पास पैसा है, आप इसको कहीं पे इन्वेस्ट कर देते हो तो आपको इसके ऊपर अर्निंग होगी, इंटरेस्ट वगैरह मिलेगा, तो उसी के कारण आपकी जो आज की वैल्यू है ना वो ज़्यादा है as compare to the फ्यूचर। तो अगर आपको कोई पूछता है कि आप मेरे से एक साल बाद पैसे लेना चाहोगे या अभी लेना चाहोगे, तो आपका हाँ किसमें आप प्रेफर करोगे, अभी लोगे। चलो ये तो अर्निंग कैपेसिटी पैसे की तो चलो एक प्रैक्टिकल बात है। सिंपल अगर हम बात करें, अगर मान लो मैंने ही आपको पैसे देने हैं, आप बोलो कि कोई बात नहीं मैम it's okay, आप दो साल बाद दे देना। दो साल बाद अगर मैं ही ना रहूँ तो ये भी तो हो सकता है आपका रिस्क, आपका पैसा डूब सकता है। ये भी हो सकता है कि मेरे पास कुछ हो ही ना आपको देने के लिए, ठीक है, या मैं मना ही कर दूँ आपको देने के लिए, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। मेनली हमने बात करनी है अर्निंग कैपेसिटी, पैसे की अर्निंग कैपेसिटी के ऊपर। This core principle of finance hold that provided money can earn interest. ये जो प्रिंसिपल है ना अर्निंग कैपेसिटी का, फाइनेंस का, ये कहता है कि जो मनी है ना वो इंटरेस्ट अर्न कर सकती है। Any amount of money is worth more sooner it is received. Any amount of money is worth more. पैसे की जो मनी की वर्थ है वो ज़्यादा है, सूनर इट इज़ रिसीव्ड, जितनी जल्दी मिल जाए उतनी अच्छी है, उतनी ज़्यादा है। It's also refer to as a present discounted value. इसको और क्या कहते हैं, present discounted value, discounted value इसको कहते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास एक फॉर्मूला है, यही मैं आपको कह रही थी कि CapitalBudgeting में ना टर्म्स यूज होते हैं आपकी F V, present future value और प्रेजेंट वैल्यू। फ्यूचर वैल्यू मतलब हमारे पास जो पैसा है इसकी आने वाले टाइम में क्या वैल्यू है, और प्रेजेंट वैल्यू इसकी जो हमारे पास फ्यूचर में पैसा आएगा उसकी आज की डेट में क्या वैल्यू है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं जो आपको देखनी है, समझनी है। timevalue of money क्या है, फ्यूचर वैल्यू, फ्यूचर वैल्यू हम फ्यूचर की बात कर रहे हैं, आज की डेट में जो वैल्यू है वो, वो निकालनी है हमने। प्रेजेंट वैल्यू को डिस्काउंट करना है डिस्काउंटिंग फैक्टर के साथ, ठीक है। अभी इसको इतना बर्डन मत लेना, मैं आपको धीरे धीरे आराम से समझाती हूँ, ठीक है। ये देखो समझते हैं, प्रेजेंट वैल्यू है हमारे पास, प्रेजेंट वैल्यू मतलब आज की जो वैल्यू है, हमने फ्यूचर की ओर जाना है, ठीक है। तो जो इंटरेस्ट वगैरह है वो देखना है हमने, फ्यूचर की ओर जाना है, फ्यूचर वैल्यू निकालनी है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। इसको हम क्या कहते हैं, प्रेजेंट वैल्यू। फ्यूचर वैल्यू कैसे निकालते हैं, देखो फ्यूचर वैल्यू निकालनी है, फ्यूचर वैल्यू को निकालने के लिए क्या करोगे आप, मतलब आज मेरे पास हंड्रेड रुपीज़ है, मैं जानना चाहती हूँ कि एक साल बाद इसी हंड्रेड रुपीज़ की क्या वैल्यू होगी। इसको मैं क्या करूँगी, अगर मान लो मेरे को टेन परसेंट इंटरेस्ट मिलता है कहीं से, टेन परसेंट इसका इंटरेस्ट मिलता है, तो इसकी फ्यूचर में क्या वैल्यू होगी, मैं ये जानना चाहती हूँ। तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं, प्रेजेंट वैल्यू जो कि है रुपीज़ हंड्रेड, इसको मल्टीप्लाई करेंगे फ्यूचर वैल्यू फैक्टर के साथ। कैसे करेंगे, फ्यूचर वैल्यू फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगी, उसकी फ्यूचर वैल्यू आ जाएगी। जो वैल्यू निकालनी है उसी का फैक्टर लगना है। मैंने क्या निकालना था, मैंने फ्यूचर वैल्यू निकालना था, तो मुझे फैक्टर भी कौन सा लगाना पड़ा, फ्यूचर वैल्यू फैक्टर लगाना पड़ा। ठीक है, ज़्यादा टेंशन मत लो, धीरे धीरे समझाती हूँ। देखो इसका फॉर्मूला क्या है, एक तो ये हो गया प्रेजेंट वैल्यू को, अगर आपके पास फैक्टर ऑलरेडी कैलकुलेटेड है, आप अपनी बुक देखो, बुक के पीछे टेबल दिए हुए हैं, वो आपके फैक्टर ही हैं, उसको सिंपली मल्टीप्लाई कर दो तो आपके पास क्या आ जाएगी, फ्यूचर वैल्यू आ जाएगी। अभी अगर वो जो अगर फैक्टर नहीं अवेलेबल है, टेबल नहीं अवेलेबल है, तो कैसे करोगे आप, future value sorry present value multiply by one plus R, R मतलब जो हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट है, उसकी पावर एन, कितने टाइम तक हमने निकालना है, one year, two year, three year, four year, five year, कितने टाइम तक आपने निकालना है। ठीक है, ये चीज़ है। अब देखो फ्यूचर वैल्यू की ओर हम जा रहे हैं, अगर हमने प्रेजेंट से फ्यूचर की ओर जाना है तो हमने इसको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, ध्यान रखना। फ्यूचर वैल्यू निकालनी है, प्रेजेंट वैल्यू को मल्टीप्लाई करो वन प्लस, यहाँ पे मिस्टेक है, वन प्लस आर, आर कितनी है हमारी, ten percent, point one zero. ठीक है, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आपका बन गया hundred into one point one. Hundred को वन पॉइंट वन के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो क्या बन जाएगा आपके पास, आपके पास बन जाएगा वन टेन। ठीक है, करके देख लेना साथ के साथ। यहाँ पे आर आनी है, ठीक है, आर। अगर यहाँ पे आपको एफ वी एफ ही लिखना है तो सिंपल बीच में मल्टीप्लाई आना है, फिर वन नहीं आना बीच में। ओके, आई होप यहाँ तक आपको क्लियर होगा स्टूडेंट्स। अब ये देखो, समझा देती हूँ थोड़ा सा। फैक्टर कैसे निकालते हैं, हम निकाल रहे हैं future value factor at the rate ten percent, या आप ट्वेंटी परसेंट, थर्टी परसेंट किसी पे भी निकाल सकते हो। ओके, तो फर्स्ट ईयर का हमने निकालना है। फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूले के ऊपर जाना बस आपने, वन प्लस आर, आर की पावर एन, बस इतना ही रखना है।
वन वैसे ही आ गया आपका, टेन परसेंट है, ज़ीरो वन सॉल्व करके ज़ीरो वन आ गया, पावर एन है तो कितना आ गया, वन पॉइंट वन आ गया। अब हमें पावर टू अगर लगा देंगे तो इसका मतलब हमें दो बार सॉल्व करना पड़ेगा, one point one into one point one, इसको सॉल्व करके कितना आ गया, वन पॉइंट टू वन आ गया। ठीक है, तो ये आपके फैक्टर आ गए। फैक्टर को आपने किसके साथ मल्टीप्लाई करना है, जब आप फ्यूचर वैल्यू निकाल रहे हो, present value, present value hundred थी इनटू, ये डायरेक्टली आपने फैक्टर ही तो निकाले हैं, चाहे आप इसको सॉल्व करके लिख लो, चाहे आप इसका ये वाला फॉर्मूला लिख लो, सेम ही बात है, one point two one solve कर लो। ठीक है, तो इससे आपकी क्या आ जाएगी, आपको क्या मिल जाएगी, फ्यूचर वैल्यू मिल जाएगी। ये देखो, ये कंपाउंड इंटरेस्ट टेबल है, आपकी बुक्स के पीछे दिया होगा, पहले मैं दिखा दूँ कौन सा टेबल है ये। ठीक है, फ्यूचर वैल्यू है, फ्यूचर वैल्यू ये हमने टेन परसेंट पे निकाला था, first year one point one, second year one point two one, third year one point three three, ऐसे करके आएगा। इसको बोलते हैं हम कंपाउंडिंग, डिस्काउंटिंग करना। फ्यूचर वैल्यू से हमने, सॉरी प्रेजेंट वैल्यू से हमने फ्यूचर वैल्यू की ओर जाना है, तो डिस्काउंटिंग नहीं होगा, फैक्टर लगेगा आपका, फ्यूचर वैल्यू फैक्टर। ठीक है, तो सिंपल सा इसका फॉर्मूला है, क्या है, फ्यूचर वैल्यू निकालनी है, present value into one plus R की पावर एन। ओके, कंपाउंडिंग करना, compounding present value to future value, present value to future value. ये देखो स्टार्टिंग में पीरियड जीरो, प्रेजेंट वैल्यू आपको पता है कि टेन थाउजेंड रुपीज़ आपने लगाने हैं, आप ये कैसे लगा दोगे, अगर टेन थाउजेंड से ज़्यादा की अर्निंग आपको फ्यूचर में मिलेगी ना, आप इसको तभी इन्वेस्ट करोगे। अगर टेन थाउजेंड से कम मिले, सेवन थाउजेंड हो जाए, फाइव थाउजेंड ही रह जाए, तो क्या आप इन्वेस्ट करोगे? नहीं करोगे, बिल्कुल भी नहीं करोगे। तो हम पहले चेक कर लेते हैं कि हम अगर आज की डेट में टेन थाउजेंड रुपीज़ लगाते हैं तो आने वाले पाँच सालों में इसकी वैल्यू टेन थाउजेंड से ज़्यादा होगी या कम होगी। तो उसके लिए हम क्या निकालेंगे, हम प्रेजेंट वैल्यू से फ्यूचर वैल्यू की ओर जाएंगे, फ्यूचर वैल्यू निकालेंगे। ठीक है, तो इसको हमने, जो आपका इंटरेस्ट रेट है उसके ऊपर फैक्टर लगा देना है। ये अभी अभी मैंने आपको सिखाया है ना, ये अगला आ गया, ये इतना ही है timevalue of money. I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, यहाँ तक क्लियर है। अगर कोई प्रॉब्लम हुई तो आप मुझसे पूछ लेना। timevalue of money का सेकंड फॉर्मूला, पहले हमने फ्यूचर वैल्यू का कर लिया, अब हमने प्रेजेंट वैल्यू ऑफ मनी निकालनी है। जब आप प्रेजेंट वैल्यू से फ्यूचर वैल्यू की ओर जा रहे थे, पीवी से एफ की ओर जा रहे थे, तो आपने क्या किया, मल्टीप्लाई किया। अभी क्या हो जाएगा इसका, अभी इसका रिवर्स हो जाएगा। जब आप फ्यूचर वैल्यू से पीछे की ओर आ रहे हो प्रेजेंट वैल्यू की ओर, तो क्या कर देंगे हम, इसको डिवाइड कर देंगे। समझ में आ गया? जब आप प्रेजेंट वैल्यू से आगे की ओर जाते हो फ्यूचर वैल्यू की ओर तो मल्टीप्लाई होता है। जब आप फ्यूचर वैल्यू से प्रेजेंट वैल्यू की ओर आते हो, पीछे की ओर आते हो, तो हम इसको क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। ठीक है, पहले आपको फ्यूचर वैल्यू निकालना था, फ्यूचर वैल्यू निकालने के लिए आपको चाहिए था प्रेजेंट वैल्यू, उसको इस तरह से फॉर्मूला लगा के हमने सॉल्व कर लिया था। अभी हमें क्या चाहिए, अभी हमें प्रेजेंट वैल्यू चाहिए, प्रेजेंट वैल्यू चाहिए तो फ्यूचर वैल्यू को हमने क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। सिंपल सी बात है, इतनी सी बात है बस। ठीक है, आई होप फ्यूचर वैल्यू समझ में आ गया आपको। अभी प्रेजेंट वैल्यू की बात करते हैं। प्रेजेंट वैल्यू क्या है? Present value is a current value of the future sum of money. जो हमें फ्यूचर में मिलने वाला पैसा है ना, फ्यूचर में आने वाले फ्लोज हैं, हमारे कैश फ्लोज हैं, उसका किसी स्पेसिफाइड रेट ऑफ रिटर्न के ऊपर आज की डेट में क्या वैल्यू है। मैं आपको बोलूँ कि पाँच साल बाद मैं आपको बीस हज़ार दूंगी, अगर आप अभी इन्वेस्ट करते हो इस रेट के ऊपर, तो आप बोलोगे कि बीस हज़ार की वैल्यू आज की डेट में क्या है। ठीक है, समझ में आया? अगर अठारह हज़ार ही हुई तो पाँच साल में या दो साल में कितना इंक्रीज हुआ, टू, टू थाउजेंड ही ओनली। तो इससे आप डिसीजन ले सकते हो कि आपको इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है। तो प्रेजेंट वैल्यू क्या है? Present value is a current value of the future sum of money. जो फ्यूचर में आपको कैश फ्लोज मिलने वाले हैं उसका किसी स्पेसिफाइड रेट ऑफ रिटर्न के ऊपर करंट वैल्यू क्या है। Future cash flows are discounted at a discount rate and the higher the discount rate lower the present value of the future cash flow. ध्यान से सुनना, future cash flows are discounted at the discount rate. ऐसे डिस्काउंट रेट के ऊपर डिस्काउंट होता है, डिस्काउंट रेट के ऊपर डिस्काउंट होता है फ्यूचर कैश फ्लो। ठीक है, जितना ज़्यादा डिस्काउंट रेट होगा उतनी ही उसकी प्रेजेंट वैल्यू कम होगी। फ्यूचर एफ वी की आने वाले कैश फ्लो की जितना ज़्यादा, जैसे टेन परसेंट है, अगर आप टेन परसेंट से करोगे तो उसकी वैल्यू जो प्रेजेंट वैल्यू आप निकाल रहे हो वो ज़्यादा होगी। अगर आप फिफ्टीन परसेंट करोगे तो उसकी प्रेजेंट वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। जितना ज़्यादा रेट लगेगा उतना ज़्यादा उसकी वैल्यू है जो वो गिर जाएगी। समझ में आ गया?
हमें एक अप्रोप्रिएट डिस्काउंट रेट प्रॉपरली अच्छे से वैल्यू करना होता है ताकि हमारी जो अर्निंग्स हैं हमें सही से पता चल सकें कि किस रेट के ऊपर हमें करना है, हमारा कैश फ्लोज है उसकी प्रेजेंट वैल्यू क्या रहने वाली है। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। प्रेजेंट वैल्यू को हमने डिस्काउंट करना है, डिस्काउंटिंग करना है। हमारे जो फ्यूचर वैल्यू है ना, हमारी जो फ्यूचर वैल्यू है उसको हमने प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर के साथ क्या करने हैं, मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, अभी इसको सॉल्व करने के टाइम हमने इसको डिवीजन में रखना है, या फिर आप एक बार इसका फॉर्मूला ये देखो, दो फॉर्मूले हैं ना इसके। प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है, उसके लिए आपको क्या चाहिए, future value into one over one plus R की पावर एन, ये चाहिए आपको। इस फॉर्मूला के बेसिस पे हम अपना सॉल्व करते हैं। मान लो हमारे पास फ्यूचर वैल्यू है वन टेन, ठीक है, हम इसकी आज की डेट में टेन परसेंट के ऊपर देखना चाहते हैं कि इसकी वैल्यू कितनी है। आने वाले जो कैश फ्लो हमारे वो वन टेन है, उसकी प्रेजेंट वैल्यू क्या है। प्रेजेंट वैल्यू को निकालने के लिए फॉर्मूला में आप वैल्यू फिल कर दीजिए, future value into one over one को डिवाइड करना है किसके साथ, वन प्लस आर, आर कितनी हमारी ten percent, point one zero आ जाएगा। पावर उसकी वन आएगी क्योंकि फर्स्ट ईयर है, one over one point one, इसको सॉल्व करके कितना आ गया आपके पास वन पॉइंट वन। पिछले भी भी हमने किया था ना वन पॉइंट वन आया था। इसको डिवाइड करना है फर्दर, ये मिस्टेक है, वन पॉइंट वन नहीं आएगा, वन वन ज़ीरो को डिवाइड करके वन ओवर वन पॉइंट वन को डिवाइड करके हमारे पास कितना आ गया, nine zero nine nine zero nine something ऐसे आता है। तो इसको आपको वन टेन के साथ मल्टीप्लाई करना है, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, हंड्रेड आ जाएगी। ये मिस्टेक है, इसको सॉल्व करके हमारे पास समथिंग नाइन ज़ीरो नाइन ऐसे करके आता है। ये आपको लेना है, समझ में आ गया कैसे करना है। तो ये इसका फॉर्मूला है, प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है, फ्यूचर वैल्यू लेना है, फैक्टर हमें अमाउंट, ठीक है, उसको डिवाइड किसके साथ करना है, one over one plus R के साथ। I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा। ठीक है, ये इसका फैक्टर है। ये देखो, जैसे मैंने आपको वो फैक्टर निकालने सिखाए थे उसी तरह से ये है।
तो ये फैक्टर हम कैसे निकालते हैं, देखो present value is equal to one over one plus R की पावर एन। सिंपल, और कुछ नहीं करना, इसको सॉल्व कर लो। सॉल्व करके आपके पास ये फैक्टर आ जाएंगे। यही आपको पीछे बुक में टेबल भी दिए हुए हैं। टेन परसेंट पे निकाला हमने, ऐसे ऐसे करके आपके पास फैक्टर आ जाएंगे। ठीक है, I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा। कंपाउंडिंग किसे कहते हैं? कंपाउंडिंग कहते हैं जब हम प्रेजेंट वैल्यू से फ्यूचर वैल्यू की ओर जाते हैं, और जब हम फ्यूचर वैल्यू से प्रेजेंट वैल्यू की ओर आते हैं तो उसको क्या बोलते हैं हम? डिस्काउंटिंग बोलते हैं। इतनी सी बात है बस। I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा। ठीक है, तो थोड़ी सी रिवीजन करवा दूँ, हमने आज क्या क्या किया। कुछ भी नहीं, timevalue of money क्या है इसका मीनिंग समझा है, फिर उसके लिए timevalue of money के फैक्टर कौन कौन से लगते हैं, जैसे हमारी प्रिंसिपल अमाउंट होगी, इंटरेस्ट हो गया और टाइम वैल्यू होगी, सॉरी टाइम हो गया कितने साल तक के है। फिर इंटरेस्ट कितने तरह का होता है, इंटरेस्ट दो तरह का होता है, सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट। फिर हमें जो फैक्टर होते हैं, फैक्टर निकालने होते हैं, प्रेजेंट वैल्यू और फ्यूचर वैल्यू निकालनी होती है। जब हम प्रेजेंट वैल्यू से, जब हम प्रेजेंट वैल्यू से फ्यूचर वैल्यू की ओर जाते हैं तो उसको क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, जिसको हम कंपाउंडिंग बोलते हैं। जब हम फ्यूचर वैल्यू से प्रेजेंट वैल्यू की ओर आते हैं उसको हम डिवाइड करते हैं और साथ में बोलते क्या हैं, डिस्काउंटिंग करना। I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा। CapitalBudgeting की टेक्निक्स में ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इसको अच्छे से समझना ध्यान से। कुछ प्रॉब्लम आती है, कुछ समझ नहीं आता है तो आप एक बार मेरे से दोबारा से पूछ लेना, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना आपको video lecture कैसा लगा। Thank you so much guys. अभी तक आपने हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे channel को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.